दोस्तों कुछ लोगों को आदद होती है कि वो ड्राइविंग करते समय अपना हाथ स्टेरिंग विल पर ना रखके इस तरीके से गियर नॉब पर रेश्ट कराते हैं पर दोस्तों क्या आपको पता है कि ये आपकी गाड़ी की हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है गियर बोक्स के अंदर सिलेक्टर फॉक होता है जो की गियर चेंज करने के लिए मुविंग पार्ट्स के साथ कॉन्टेक करता है अब आप चलती गाड़ी में अगर गियर नॉब के उपर हाथ रखे रहते हैं तो उससे सिलेक्टर फॉक के उपर अनवांटेड प्रेशर आता ह जिसकी वज़े से वो moving parts के साथ unwantedly contact में आता है और गिस्ता रहता है जिससे gearbox जल्दी खराब होने के chances रहते हैं जैसे जैसे काफी time तक ऐसा आप करते रहते हैं तो gearbox में से unwanted आवाज आती है और ऐसा भी हो सकता है कि काफी time बाद आपको gear change करने में भी तकलिफ हो and as a result आपको gearbox change भी करवाना पड़ सकता है जो की काफी costly होता है इसलिए दोस्तों जब भी आप gear change कर लें तो हाथ वहाँ से अटा लें और steering wheel पर रखें और वेसे भी safe driving के लिए दोनों हाथ steering wheel पर होना जरूरी होता है तो safe driving करें, सुरक्षित रहें, जैहिंद